सालम्हलेकुम वियूर्स वॉलकम प्रामे दिली चुर्डक्षन आज बैधिन सीजन के ब्रैडल कोलेक्षन ले किया है काफी प्रैडल क्लेक्षन हमने अप्लोड नहीं की थी आज की मुकम्ल वीडियो ड्रेडल लॉड़ेडल क्लेक्षण के ओपर प्यूर शिफोन के सूर्स ह विडियो कंप्रीट देखिएगा जो 18,000 वाली रेंग्यू से हमने कनवर्ट किया 13 में और जो 15 वाली थी वाज आपको सारे सूर्स मिलेंगे तेरह जार और साड़े 9,000 तो स्टार्ट हम साड़े 9 वालों से ले ले लेते हैं फिर एंड पर वीडियो में आपको ये ब्रैडल लक्जिरी कोलेक्शन शो करेंगे जो 13 में होगी बिसमिल्ला बढ़ के आगास कर रहे हैं ये प्यूर शिफून का सूट है मारिया बी का ये डिजाइन है और सारा हैंड मेड लक्जिरी शिफून के ओपर ये तियार हुआ है फालसा कलर है 100% प्यूर शिफून विद हैंड अमबैलिश्ट ये फ्रेंड बैक का इसका फ्लेर आजाएगा ये 100% प्यूर शिफून होती है निक्स नहीं होती ठीक है फ्र जो भी आपने शेप देनी है ये हैंड वर्क की सारी नेक लाइन होती है ये सारी स्टिच हुई विया बैक से अब देख सकते हैं ये सारा पिन पल्स का हैंड मिट काम होता है बैं शेप बनी विया पिक्चर के गॉर्डिंग नीचे जो पैचिस होंगे ये सेपरेट है बड़ा स्पेशल पीस है और इस कटवर्क के साइड के लावा नीचे का ये दामन भी दिया है ये फ्रेंड बैक दोनों पर कटवर्क होके लगेगा इसकी बीज़ा क्रीप से चेक करवाएं वियूर्स को यह दिखें जरा ये बड़ा पैच होता है इसकी क्वालिटी मेकि एपलेक होगा नीचे पाउं तक इसकी 50 तक भी लेंथ रखना चाहें तो इजी लिए आपकी बन जाएगी ठीक है ये सेपरेट इसके प्योर शिफून के स्लीव होती है और स्लीव के बॉर्डर्स हमने अलग से भी दिये में है यह देख रहे हैं यह स्लीव के मोटिफ्स हैं जिसना फ्रेंट पर आपकी कट वर्किंग आएगी इसी तरह यह फुल रेशम के साथ कट वर्क हुई भी इसके बाजों के ऊपर भी आएगी यह जो पिक्चर देखनें इसके एक्कॉर्डिंग ली मैं आपको सारी चीजें शो कर रहा हूं ठीक हो गया दुबट्टे के यह अबने पल्लू अलग से दिये हैं और टू साइड बार्डर इसका शिफली वर्क में कट वर्क इम्राइडरी में अल्रेडी बनावा है यह मैं आपको पल्लू दिखा रहा हूं दुबट्टे के यह देखने हैं इम्राइडरी की नीटनेस विनिशिंग बगारा आपके सामने यह दुबट्टे के कॉर्नर पर लग जाएंगे और प्यूर शिफून का दुबट्टा अल्डेडी इसका आप यह देखने हैं अब सारी इलरिया डिजाइन में कट वर्क हुआ है सेंटर से भी सारा कट वर्क हुआ है और साइड से भी हूआ है यह पैनल स्टाइल में इसकी और प्यूर शिफून में दिखाती है इसकी प्राइज आमने 9500 से यह वैसे रिटेल में इनके प्राइज ज्यादा चलनी है शिफून के सूट्स की लेकिन यह ऑनलाइन वीवर्स के लिए आफर है माशाला काम की मेकिंग और क्वालिटी से याप अंदाजा लगा लें क्या इस शोरने वाली औरिजनल क्रिस्टल और कोरा इसकी मॉडल पिक्चर आ जाएगी ठीक है फस्ट कम फस्ट सर्व बेसिस पे शिफून के सूट्स साड़े नो के साब से मिल जाएंगे ठीक है साड़े नो जार में त्रीपी सूट्स और वीडियो गैंट पर ब्रैडल सूट्स शिफोन माटीरियल और काम की मेकिंग अंदर देखने है औरिजनल क्रिस्टल यूज हुआ है तरक्वाइज कलर में और अंदर आप यह देख सकते हैं सारी नक्षी और कोरे दपके की हैवीवेड सैटिंग है यह काफी ब्रैडल पीस बना है लोड़ेड वर्क के साथ अंदर जरीम ड्राइटरी और यह नीचे दामन मंच भी देखें बड़ा खुबसूरत स्टाइल में टसल हैंगिंग के साथ नीचे इसके पैचिस मजीद भी दिया है अगर आपने लॉंग शेट और अगर बनानी है तो लॉंग मजीद भी हो जाएगी ठीक है यह शेट की लोग का हैं यह भी आप देख सकते हैं सारे हैंड वर्क में बने हैं जिनके शिफून में सूर्स की डिमांड थी यह बेस्ट वाइस है उनके लिए प्राइज भी बड़ी रीजनेबल दे रहा हूं और इस तरह से आपको लैरियर डिजाइन में इसकी शॉल मिलेगी सेंटर देखें का ठीक है क्वालिटी देखें जो मोटिफ पने हुए उपर शॉल के अदा टर्कवाइज में और अदा एक्वा ब्लू के साथ और फोर साइड आपको यह बादर मिलेगा रेडी डू वेर शॉल है यह बी शॉल्स हमारे तमाम सूट की रेडी होती है और लगजरी किसम की सब्सक्राइब करते हैं जो सिंगल पीस यह रिटेल की जो जो लोग पर चेस करते हैं उन्हें आइडिया है इससे पॉन लाइन में में मैक्सिमम नूंबर उफ पीस होती है तो इस वाजा से हमको जीरो प्राफिट पर आर्मूस्ट यह सूर्स अप्लोड कर रहे होती है प्य इसकी क्वालिटी और मेकिंग जड़ा चेट कर मायों व्यूर्स को पॉंड तक लेंथ रखें फिफ्टी तक लेंथ रखें खुली कटेंगा नीचे पैचिस भी दूंगा ठीक है यह देखें इप्य और रेशम जरी का काम होता है और उपर टर्क्वाइस कलर का सीक्वस यू चाहें तो और यह देखें इसके क्वालिटी पैचिस फ्रेंट बैक दोनों पर यह कटवर को के आपके पैचिस अटेच हो जाएंगे ठीक हो गया एक फ्रेंट के और एक बैक साइड के इस तरह से कटवर को के लगेंगे अभी इसकी मैं आपको बैक और स्लीव करता हूं यह स्लीव का सेपरेट पैच है ठीक हो गया और जो सबसे इसकी स्पेशल चीज है यह शौल है जिसना पिक्चर में आपको नजर आ रही है फोर साइड इसका और अलग से भी देंगे और वैसे इसका बना रहा है यह फोर साइड बॉर्डर शो कर रहा हूं साड़े साथ गज की इसकी एजिंग जो शौल के कॉर्णर पर लगेगी और इसकी भी जूरत नहीं थी जिक शौल जितनी है वी यह तियार हुई भी है यह देखें यह मिकिंग शौल की अब चेक कर सकते हैं अब यह देखें और इसका बार्डर एटेच हुआ वह फोर साइड ठीक है लेकिन इसक ही दिन में स्टॉक निल हो जाता है साड़े नहुजार पर नेक्स राटिकल एक और बड़ा पुपसुरत आपको शो करने लगाँ यह भी बड़ा हिट कोड है हमारा आफवाइट कलर में स्पेशल लक्जिरी डिजाइन है प्यूर शिफून माटेरियल में इसकी खास बात य और प्यूर शिफून का इसके साथ दुबटा विद पल्लू एपलिक्स देखने से तालुक रखता है पीस कंप्लीट डेखिएगा डिस्प्ले लगा के चेक करवाँगा वाइट में भी जो जिनके डिमांड होती है उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है क्वालिटी के हवाले से क्वालिटी बहुत फाइन बनी विए एक तो प्योर है अब दूसरा अब इसकी यह मेकिंग और उपर जरी थ्रेट बगरा यूज़ होगा उसको भी क्लोज़ी जरा चेक करवाई वीवर्स को यह देखिए अब इससे भी जादा प्रॉमिनेंट होगा जब इनर लगेगा ठी प्रेशी नीम जरी का यह मिक्स काम होता है और पर और शिफून पर होता है ठीक है अब आपको मैं पैनल दिखा रहा हूं इसके नीचे आपके यह लाइलिक कलर का पैच नजर आ रहा होगा पहले यह शो कर देती है ठीक है फ्रेंट बैक दोनों पर लगेंगे यह देखिए इसका यवल आएगा कलर स्कीम देखें किसका दर मद्दम और खुबसूरत दी विया यह लालिक कलर का फर्स्ट पैच है फ्रेंट बैक दोनों पर और एंड पे लगस एक और पैच भी आपका कटवर्क होके यह अटैच हो जाएगा यह देखेंगे इसका दूसरा पैच है य स्लीव सेपरेट होंगे अगेन बता रहा हूं पूरा ड्रेस पे और शिफून पर बनावा है यह स्लीव आजएगे यह इसके स्लीव की आगे अलग से बीडिंग आजएगी यह इसके बटे के पल्लू है ठीक है यह देख रहे हैं फिनिश हुए वे पल्लू यह देखें अलग से शो करने लगा हूं रेडिश मैरून कलर है खिलतावा शेड है यह मैं आपको डिस्प्ले रगा कि इसकी चेक करवाता हूं यह आपकी तक्रीबन लुक आजएगी सोट की और ट्राउजर एड़ करके पे और लगजरी अर्टिकल यह भी आपको प्रवाइड करेंगे यह पीस त्यार हुआ है दपके का यह इसकी मॉडल पिक्चर है इसकी भी सेम प्राइस दे दूँगा 9500 प्योर शिफून के ऊपर बैक लगा कि इसको भी डिस्प्ले करेंगे ताकि कलर का अच्छे तरीके से आइडिया हो जाए लाइलिक कलर है फालसा शेड जिसे आप कहते है यह बैक साइड है बैक सिंपल नी दी भी फुली बॉर्डर में दी भी है ठीक है नीम जरी की इंब्राइडरी भी भी है और फ्रेंट इसका टोटली हैंड वर्क में है कोरे दपके के काम में शिफून के उपर कोरे दपके काम और 9000 इंच ठीक है यह पीस है इस तरह से है यह यह हैवी वेट पीस होता है कोरे का सारा हैवी मटेरियल इस पर यूज हुआ है कहीं आपको इसमें मिसिंग नहीं नजर आएगी फिनिशिंग पर कंप्रोमाइज नहीं हुआ है उबरावा जिसे अब 3D मटेरियल कहते हैं कुंदन के साथ वो इसमें सारा यूज हो रह है यह शेट आगी अभी इसके आपको स्लीव स्टेक कर वाते हैं बैक आल्रेडी में दिखा चुका हूं ठीक है यह इसके दो बाजू आ जाएंगे खुबसूरत त्रीन सेटिंग के साथ और टू साइड हैवी माथा पट्टी स्टाइल में इसका दुबट्टा बना वै ठीक प्रिकल आपको दिखाती है नेवी ब्लू कलर में इस सारे दिने चुने हमारे डिजाइन्स हैं जो हमेशा से इनकी किस्त्मर की रिक्वेस्ट रहती है और निव कलर स्कीम के साथ या इतियार करवाया रॉसिल के ट्राउजर के साथ यह और पीस है ट्रॉसिल का ट्राउजर कि लगावा इसके साथ हैवीवेट साथ शॉल मिलेगी आपको काफी हैवीवेट और सेम प्राइज साड़े-9 में जैन्मन सैटिंग के साथ है और इसका ट्राउजर आ गया पहले जैन्मन ट्राउजर होते हैं इसमें आपको में किसी किसंगी प्रॉब्लम नहीं है इस शेट की फ्रेंट लुक का रही है, प्यूर शिफून मटेडियल है, इसकी भी बेस में में मैंशन कर रहा हूँ, स्टार्ट में मैंने बुला ला सारे प्यूर के आर्टिकल्स आज दिखाऊंगा, यह देखें, क्वालिटी देखें थ्रेट की, शिफून के ओपर अपनी एक ग्रेस होत काऊं कि किसी जगह से आपको एक थ्रेड भी इसका मिसिंग नहीं नजर आएगा, यह जस्ट अभी आपको फ्रेंट पैनल इसका मैं दिखा रहा हूँ, नीचे तीन-तीन तरह के इसके पैची आते हैं, नो पैची होते हैं, तीन फ्रेंट पे लगते हैं, ठीक है, तीन बैक पे लगते हैं, और यह थीन इसके बाजू पे लगते हैं, यह खुले पैची बैची नहु न भाइट के डिवाइड के आपके तीन चीज्ओं पे आजाएंगे, यह पैची आज़ाएंगे, प्योर शिफून की बैक और यह बाजू और इस पर पैची एजस्ट हो जाएंगे जो साड़े नो जार आप से ले रहे हैं इस शॉल की भी प्राइज निंग है जितनी यह हेवीवेड शॉल दी रहे हैं तीन पल्लू अलग से अपले कुवे में है और एंड पर आपको ए राउस सिल्क में ग्रिनिश पल्लू अपले कुवा मिलेगा और पूरी शॉल पे इस तर ट्राउजर आपको इसके साथ शो किया थ्री पीस ब्राइडल लग्जिरी सूट जस्त 9500 एक यह अच्छा आर्टिकल आया वा था लग्जिरी लॉन पर ठीक है यह शो कर देता हूं यह एक यह आर्टिकल आज की वीडियो में जो लॉन का शो करना फिर आम यह सारी स्क्रीन शॉट क्लिक कर लें लग्जिरी लॉन का सूट है प्योर खाड़ी स्ट्रफ के दुबटे के साथ काफिर ट्रेंडिंग आर्टिकल चल रहा है यह एक इपीस लॉन के बाकि जितने आज की वीडियो में सब फैंसी है यह इसका ट्राउजर आ गया ये इसकी चिकन कारी बोरिंग इम्रोइडरी में फ्रेंट स्रेंट लॉट है थिक हो गया यह थिर लॉन बी जो हो इसफिक होती है क्णिहिए और से बोरिंग इम्रोइडरी जरी हैंड वार्क सब चीजम दिलू घय में फेलैं गॊलाइट कॉम यह दूरिम Abbρα बोट इंशालला दुआइं देंगे जिसके पास भी पीस जाएगा इतना खुबसुरत काम बनावा यह सारा 3D फ्लावर्स का इसके उपर काम है ठीक है इसके सेपरेट पैक दिया है और बैक बाजू भीस के सिंपल नहीं है इंब्रॉडड़ीड है और कट वर्क इंब्रॉडरी में है ठीक है और मौस्ट इसकी शॉल बनी विया काफी मेंद के साथ रेडि टू वेर होती है यह इस तरह से आपको इंब्रॉडरी मिलेगे पल्लू ठीक है पे और खड़ी स्टफ का इसका ही दुबटा होता है और फोर साइड आपको यह इसकी कट वर्क भी मिलेगी ठीक है रेडी टू वेर शॉल है कुछ भी करवाने की जूरत नहीं है यह मैं उपन कर रहा हूँ शर्ट की लुक आपने ले लिए और शॉल में आपको डिस कम्प्लीट सेट मारिया वी का 9500 में अभी आर्टिकल 13000 वाले स्टार्ट होने वाले हैं सब के सब ब्रैडल आर्टिकल्स होंगे वीडियो में रहेगा और कम्प्लीट इसको देखिएगा ठीक है इंशाल्ला फाइदा होगा आज आपका इस वीडियो में प्राइस के हवाले से भी और चीजों के हवाले से भी जिंक कलर फस्ट पर आपको दिखाता हूं इस सारे न्यू राइवल्स हैं यह काफी टाइम से अपलोड नहीं हो रहे थे ब्रैडल को रहे दपके के सूर्ट आज यह मैं आपको शो कार रहा हूं और प्राइस रेंज भी बहुत जादा रि फ्रेंट लोक आती है ठीक हो गया यह देखें हैं हैंड मेट पीस है लॉंग शॉर्ट जिस तरह की भी आप शेड बनाना चाहते हैं बन सकती है काम फोकस करें ज़रा ब्रैडल मटेरियल सारा यूज हुआ है नेक लाइन से लेकर नीचे तक कफी एक्सपेंसिव काम हो गया ह हुए है है हैंड वर्क के यह नमने सेम प्राइस 13,000 में इनको इनको इंट्रिड्यूस की है जो इत से पहले हम प्राइज दे रहे थे आपको इनकी यह देखें को रहे की सेटिंग सारी यह लुक्स देखें अब इसकी ज़रा यह शेट की लोग का आ जाती है है हैंड मेट की लेक्ट्रिक जिंग कलर है ब्लूइश जिंग और डामन पैचिस भी अलग से दिये हैं और काम वाले पैचिस हैं यह देखें अगर लाउंग शेट बनानी है तो यह आपके इसके फुल अब जिदी शाल वनी वी है बलके थ्री टोन में टाइन डाय में मल्टी कलर कॉम्बिनेशन में इसका दुबटा आता है स्पेशल पीस है आज से पहले वीडियो में शोर नहीं हुआ वा नियू राइवल्स जस थैटीन थाउजंड थी पीस ब्राइडल सूट नेक्स आर्ट पिक्चर है यह उरिजिनली इसको सी ग्रीन कलर करके बोलती है और शन कलर बहुत प्यारा च्छेड बनाव है अभी ओपन होता है आपके सामने खुद आइडिया भी हो जाएगा कि पीस की क्वालिटी क्या बनी भी है यह लेखें इस पे आप गोटे की भी सेटिंग है हेवी नकशी का काम कोरे का इस सारा अंदर गोटा वर्क स्टिच्ट हुआ भी ऑड़र पर ही बनते हैं यह पीसिस में यह वीडियोज में स्टिच्ट कर देते हैं कि किसी वह पास time के Shortage होती है किसी के पास payment की होती है यह दोनों चीज़ी है आपकी save है time भी और price भी ठीक है और challenge कर कर रहा हूं all over the world international level के मारे सूर्स होती है यह आप किसी भी फंक्शन पर पहन लें कि दुनिया के किसी भी कोने में इन में कमी नहीं होगी इंशाल्ला थीक है क्वालिटी ग्रेंटेड हम यह दे रहे हैं सारा हैंडमेट काम होता है कि मिडल क्लास से लेगे हैर लीड क्लास तक कोई भी यूज़ करें इसमें किसी किसम की कमी नहीं है सूर्स में यह मैं चैलेंज कर रहा होता हूं आल ओवर दा वर्ड यह मारी सारी वीडियो यूट्यूब पे गिवन है इस नुज़ाइद के पीसिस आपको इस रेंज में नहीं मिलेंगे अगर कोई कारिगर यह हैवी बेट पीस बना भी देता है तो इनकी रेंजिस यह नहीं आएंगी इससे या डबल करने या तीन गुना करने और पे यह इस ट्रेंज में बनते हैं पीसिस यह फ्रेंट का पैच यह बाजू का पैच और यह इसकी बैक का पैच तीन पैचिस हर सूट के साथ होते हैं सूट की क्वालिटी आपने देख लिया है यह इसके दो बाजू बाजू ब शॉल की क्वालिटी भी आप यह देख सेंगे हैं यह सारा जरी वर्क होता है शॉल पूरी शॉल पर यह मोटिफ चलेंगे आपके ठीक हो गया रेडी टू वे शॉल है और यह आपकी इस तरह से ड्रेस की लोग आ जाएगी प्राउजर एड करके इस सूट के भी आपको प्रेडल सूट्स जिसको रिक्वाइन है फस्ट कम फस्ट सर बेसिस पर तेरह जार में दे देंगी यह मॉडल पिक्चर आजएगी फ्रेंट लुक आपको चेक कर वाती है इसकी जड़ा यह लुक्जिरी आर्टिकल रॉमन नेक्लाइन स्टाइल में ठीक है यह श्ट की लोक तो इनर से आपको अच्छी तरह एडिया हो जाएगा इनर जब लगेगा थोड़ा सा और डार्क हो जाएगा यह जैस्ट मैं आइडिया के लिए ना आपको नीचे थोड़ा सा इसकी डबल करके दिखा रहा हो दाके काम प्रॉमिनेंट हो जाए यह देखें अब यह देखें इस सेंटर में बारी कलर स्कीम 3D दबका इवन साइट आप यह सूर्स की चेक करवाएं साइट प्रॉपर इस पर फोकस रखके मेंनत की गई है रिडी नीचे दामन तक एंड तक यह चेक करवें हैंडमेट ठीक हो गया इसके सेपरेट पैच्छी इलग से भी दिये हुए है यह गेन ओवर्विव दे रहों बड़ा प्यारा पीस बनावा है कलर भी खुबसुरत है और उपर जो आपने कलर स्कीम इसकी देखी है उसमें भी आप फीड़बेक लाज़मी दिया गरें नीचे कॉमन सेक्षिन में यह दामन का पैच है अब पैच अमोमन साधे छोड़े ह तक कब रोड़े करते हैं लेकिन इसके आप यह देख सकते हैं उसी तरह कौरे दपके की सेटिं में पैच बना है यह अफ्यके देखो और ये इसके दो बाजू आगे बाजू भी आप ये देखें पूरे दपके में बने है ठीक है काम बनाव है बाजू के उपर सारा और बाजू का सेपरेट पैच भी दिया वै और ये साथ इसकी लेरियर डिजाइन में शॉल आएगी आप ये देख लें फिर ओपन करता हूँ ठीक है ये क्वालिटी आएगी शॉल की ठीक हो गया और ये बॉर्डर मिलेगा आपको फोर साइट रेडी तू वेर शॉल है और सेम कलर का पूरा सूट बनाव है ये देखें ये आपके इस तरह से ड्रेस की लुका आजेगी और प्रापर ब्राइडल सूट ये भी 13,000 त्री पीस डेस्ट नेक्स्ट आर्टिकल आपको दिखाते हैं इसमें आसिम जोपा का आसिम जोपा की भी काफी ट्रेंडिंग में जा रही है चीज़ें प्योर शुफ इस सारा उपन नहीं कार रहा काफी बड़ा फ्लेयर है चार-पांच जिसका गेर होता है नीचे शिरारे का क्वालिटी दिखा दें तो भी बाकी चीज़ें उपन करते हैं ठीक है ये इसका नीचे का सारा शिरारे का पोर्शन है आसिम जोपा का हिट आर्टिकल ये मॉडल प पैचीज भी है शिरारे के साथ अचकर लॉंग शिर्ट चाल रही है तो उसी के कार्डिंग लिए प्योर शिफोन माटीरियल वे हमने इपीस तियार की है ये देखें आप फिनिशिंग इसकी ये दामन आएगा शिर्ट का ठीक हो गया क्रिंकल 100% प्योर होगी नेक लाइन और बैक मॉटिफ इसका लग से देएंगे ये अब ये आप देखें बैक का गिल है ये बैक के ऊपर लगेगा और ये इसकी फ्रेंट की नेक लाइन आप फोकस करें जड़ा इसकी फ्रेंट नेक लाइन है नफीस तरीन काम के साथ पीस अब है यापकी शर्ट की लोका आजएगी ये इसके जो उनसे पैचिस हैं आपके नीचे शर्ट के फिनिशिंग के लिए लग जाएंगे स्लीब इसके हमने ये सेपरेट दी होती है ये देखें ब्राइडिट स्लीव और प्रापर जिसना ब्रैडल शॉल होती है ना फोर करवाएं टू साइड बॉर्डर है एक कटिंग होके आपका पल्गों पर लग जाएगा और फॉर साइड इसका और शिफून के उपर ये दुबटा त्यार हुआ है और इजिनली जो शिफून का जिंक कलर आता है ये वह शेड है रेडी टू वेर फॉर साइड हैवी बॉर बनेगा ये और शिफून का यासिफ जोफागा सूर त्री पीस जिसना आपको शो किया 13,000 में नेक्स आर्टिकल आपको दिखाती है अनाया ब्रैंड का ये भी हमारी शौप का बड़ा हिट आर्टिकल है कलर कॉम्बिनेशन रोज गोल्ड कलर है पिंक पीच भी कह सकते हैं म अच्छा खुबसूरत कलर है ओपन डिटेल इसकी आपके साथ शेयर कर रहा हूं यह इसकी शेट की फ्रेंट लोक है गला दामन अभी लगना है यह जस्ट आपको पैनल दिखा रहा हूं गला बादर में बाद में इसका शो करता हूं यह देखें इसका सिर्फ आप वर्क फो अब इसकी नेख लाइन दिखाता हूं और नीचे बादर दिखाता हूं यह उपर नेख लाइन आएगी इसमें भी लेंफ की कोई कैद नहीं है चाए तो आप पांग तक रखें ठीक है यह आपने को रहें नेख लाइन तियार की वी है और नीचे इसके दामन एक्स्टेंश का आगी नेक लाइन आपको दिखा दिया है और ये एंड पे फिनिशिंग के रिए ये पैच दिया हो था टसल वाले ठीक है फ्रेंट के भी बैक के भी बाजू के भी और ट्राउजर के भी ये कंभाइन पैचिज आं और ये देखें इसके ये दो बाजू के कलर स्कीम देखें क्ली देखें इसकी इमॉरीट्री थिकनस भी फशें काफी गफ एमॉरीट्री नीजा रही है और ये साथ प्रौपर इसकी हेविवेट शाल है। फुल नीम जरी का काम होता है इसके ओपर सिंगल टॉन में शाल रही है इन शाल्स की यह क्वालिटी होती है आप किसी सूट के साथ इनको यूटलाइज कर सकते हैं रेडी टू वेर है फुल जरी का इसके ओपर काम चल रहे हैं और यह भी त्रीपी सूट आपको मिलेगा तेरह जार प्रेका आपको दिखाते हैं प्लम कलर में यह भी बड़ा इसके गले पे सारा 3D ब्रैडल वर्क हुआ है यह भी ओपन होगा वैसे तो आपकिंग से इंदाजा लगा लें यह उपन करूंगा इस काम की आप से बात कर रहा हूं ठीक है जो गले पे ना इसके प्रॉपर 3D वर्क दिया है डिस्प्ले लगा के चेक कर वाएंगे आपको इसको भी पहले यह फ्रेंड को फोकस करने प्लम कलर है ठीक है खिलतावा प्लम जिसे आप जो फ्रेश प्लम आपके माइंड में आ रहा है यह वो शेड है यह देखने यह सारी हैंड मेट सेटिंग यह भी दामन मंज दिखा रहा हूं जो चौक्स वगारा पर आपके आपके यह थ्री स्टेप्स के अंदर ना इस दपके को सक्रोल करके लगाया गया होता है यह इसकी मैं आपसे बात कर रहा हूं यह बैक से देखें सारा स्टिच्ट होता है कोरे का काम है यह फुली लोड़िट काम में गला बनावा है यह गले की जो सिंपल प्राइज है दस दर प्ल देंगे एक यह बाजू एक यह बाजू ठीक है और रेडी टू वेर आपको इसके साथ शॉल देंगे सेम कलर की यह वाला मॉटिफाय का शॉल पर फोर साइड रेडी टू वेर है यह एक ही पीस अवेलबल है लास्ट वीडियो में भी काफी इसकी रिक्वेस्ट भी ब्लैक क सबसे प्यारा आज की वीडियो का और इजनली यह इसकी सी ग्रीन टॉन की शॉल है जरी की और आइस ब्लू कलर का यह सूट है पहले इसकी बैक लगाएंगे यह यह इसकी बैक साइड है यह इसके फ्रेंट की लोक आप चेक करें यह नीम जरी और कोरे तपके में पीस त्यार हुआ रहा है यह भी दामन बंच देख लें फिर मैं आपको इसकी गले की लोक भी चेक करवाता हूं तूर से अपना आप यह चीज़ें दिखानती हैं चिस्मर्जी आप फंक्शन पर यह पहने यह प्रॉमिनेंट चीज़ें होती है और चितनी भी आप यह चीज़ें देखेंगे ना डिफरेंट चीज बीच में नज़रा रही हो किसका पैटरन बड़ा डिफरेंट इस सेंट को रहे में और में चीज़ेंट की नेक लाइन अब क्वालिटी चेक करें इसकी जड़ा है यह वाली क्वालिटी और बेस्ट 35 से 40,000 में भी ने तियार होती है और यह कलर स्कीम नहीं मिल रही होती है और बेस्ट यह इसका गला इसके ऊपर फुल पेस्टिंग हो जाएगा ठ इसके नीचे भी मजीब पैच है अगर इससे भी ज्यादा बनानी है तो यह टसल तवाला इसके नीचे एंड फिनिशिंग के लिए पैच दिया ला है आइस ब्लू कलर में को क्या यह फ्रेंट का पैच आजएगा यह इसकी बैक और बाजू का आजएगा और यह इसके कोरे दपके के दो बाजू आ जाएंगे मेकिंग से अंदाजा लगा लें क्या क्वालिटी दे रहे हैं आपको हैंड मेड के ब्राइडल बाजू शॉल की कलर स्कीम चेक करें इसकी तर्कवाइज सी ग्रीन बॉटल ग्रीन जो भी बूल है यह सेम जिसना आपको नॉर्मल कैबरा म मिलेगी स्कॉब ओपन भी कर रहा हूं और ट्राउजर भी आपको इसके साथ एड करके देंगे थ्री पीस लग्जरी मारिया भी का अर्टिकल तेरह अजार का एड्रेस बता रहा हूं मदेटी कॉलेक्शन शॉप नमबर 26 ग्राउंड फ्लोर मिडवे सेंट्रम सिक्स रोड म अगी रोड रावल पिंडी नेक्स वीड़े लेकिर अपना बहुत ख्याल रखिएगा बहुत शुक्रिया अलाहाफिस